फिर से हाजिर हूँ इस नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों, इस नववर्ष 2023 में आप सभी NGOs, नए और पुराने सभी NGOs के लिए हमने केसबुक की हमारी एक ऑनलाइन वेबिनार सीरीज़ की शुरुआत की है, जिसके माध्यम से दिन प्रतिदिन लगातार हम आप लोगों के बेसिक डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प कर रहे हैं। कैसे आप अपने बेसिक डॉक्यूमेंटेशंस को कंप्लीट रख सकते हैं, कैसे आपको अपने बेसिक डॉक्यूमेंटेशंस को मेंटेन करना है, ये सभी जानकारियाँ लगातार 1 जनवरी इस वर्ष 2023 से आपको रोज़ाना रात्रि 8 बजे केसबुक के माध्यम से दी जा रही हैं, जिसका सीधा प्रकाशन आपके अपने YouTube channel the NGO Guru पर भी अपडेट किया जा रहा है। यदि आप भी हमारे केसबुक सीरीज से लाइव जुड़ना चाहते हैं, जूम मीटिंग के माध्यम से रात्रि 8 बजे आप हमसे जुड़ सकते हैं। लिंक पाने के लिए आप हमें हमारे helpline number triple nine one double nine seven double zero three पर ज्वाइन वेबिनार लिखकर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आज की ग्रांट एप्लीकेशन की ओर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि किसी भी प्रकार की ग्रांट एप्लीकेशन से संबंधित गाइडलाइंस, एप्लीकेशन फॉर्म या अन्य तकनीकी सहायता के लिए आपको हमारी चैनल कम्युनिटी को ज्वाइन करना अनिवार्य होगा। और हमारी यूट्यूब चैनल कम्युनिटी को ज्वाइन करने के लिए आपकी स्क्रीन पर सब्सक्राइब बटन के पास में एक ज्वाइन बटन ज़रूर दिखाई देगा, जिस पर क्लिक करके आप जनरल या प्रीमियम मेंबरशिप ले सकते हैं। जनरल मेंबरशिप के अंतर्गत आप सिर्फ गाइडलाइंस और एप्लीकेशन फॉर्म प्राप्त कर, कर पाते हैं, जबकि प्रीमियम मेंबरशिप में आप टेक्निकल असिस्टेंस भी प्राप्त कर सकेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज की हमारी ग्रांट एप्लीकेशन की ओर, जो कि संबंधित है हिंदी भाषा के प्रमोशन के लिए, हिंदी भाषा के प्रचार के लिए, जिसके लिए आपको कुछ इस प्रकार का ग्रांट एप्लीकेशन फॉर्म मिलता है, जिसके लिए आप एक voluntary ऑर्गेनाइजेशन होने के नाते हिंदी भाषा के प्रचार और प्रसार के लिए किसी भी प्रकार का कोई पब्लिकेशन निकालते हैं तो उसकी ग्रांट से संबंधित यह आवेदन आपके काम आता है, जिसमें आपको अपनी संस्था का नाम भरना है। ये कहाँ जाएगा, एड्रेस दिया हुआ है। इसके बाद I submit here an application in duplicate for a grant under the scheme of financial assistance for publication in Hindi. This is for publishing the book entitled. आप किसी भी प्रकार की बुक पब्लिश करवा रहे हैं तो उसको आप यहाँ पर एंटाइटल कर सकते हैं और इसको जो है सील साइन के साथ सबमिट कर सकते हैं। यह ग्रांट कई चरणों में उपलब्ध होती है, जैसा कि पहला चरण मैंने आपको बताया जिसके अंदर आप किसी भी प्रकार का पब्लिकेशन करने के लिए आप ग्रांट आवेदन कर सकेंगे, जो कि पूर्णतया हिंदी भाषा के प्रमोशन के ऊपर आधारित होना चाहिए। दूसरी मोड की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको कुछ गाइडलाइंस शो हो रही होंगी, मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा। Application for the financial assistance under central scheme of assistance to voluntary Hindi organisations, यहाँ पर आपको अपना फाइनेंशियल ईयर मेंटेन करना है। आपको आगे बढ़ते हुए इस एप्लीकेशन के अंदर grant under scheme of assistance to voluntary Hindi organisation, ये I submit an application in duplicate with a grant under the scheme entitled this assistance to voluntary Hindi organization. I certify that that I have read and the rules and regulations governing grants under the scheme and I undertaken to abide by the same on the behalf of the management. I further agree to following questions. So आप following conditions को agree कर रहे हैं, ये आपको इसके अंदर जो है एफिडेविट देना होता है आपका, ये इसके साथ ही सबमिट होगा आपका। इसमें कुछ कंडीशंस लिखी हुई हैं, ये कंडीशंस आपको जो है इसके साथ सबमिट करवा देनी है। अब यहाँ पर आपको अपना फॉर्म भरना होता है सामाजिक संस्थाओं के लिए, जैसे आपकी संस्था का नाम, टोटल एसेट्स, जो भी आपके लाइब्रेरी बुक्स, इक्विपमेंट्स, बिल्डिंग से रिलेटेड, काफ़ी लोग लाइब्रेरी चलाते हैं हिंदी भाषा के प्रमोशन के लिए, काफ़ी लोग पब्लिकेशंस करते हैं, काफ़ी लोग स्कूल के दौरान भी जो है आ, हिंदी भाषा का प्रचार प्रसार करवाते हैं, तो उनके लिए भी ग्रांट एप्लीकेशन ये उपलब्ध होती है। और काफ़ी संस्थाएँ जो हैं जागरूकता के माध्यम से भी या अन्य पब्लिकेशंस के माध्यम से भी जो है हिंदी जागरूकता का आयोजन करती हैं। कई बार हिंदी दिवस के रूप में उसका आयोजन करती हैं, तो वहाँ पर ये ग्रांट्स जो है एप्लीकेबल हो जाती है। तो यहाँ पर किसी भी प्रकार की तीन साल की जो आपकी ग्रांट एप्ली ग्रांट्स हैं जो आपने रिसीव की हैं उसको यहाँ पर आपको फिल करना होता है।
बिल्डिंग इक्विपमेंट या फर्दर लाइब्रेरी की मैंने सेट्स के लिए आपको यहाँ बता ही दिया है already. Whether request, whether request of grant had been made in the state government earlier, क्या पहले कोई ग्रांट एप्लीकेशन आपने किया था, यस और no. Brief description of the objects and objectives, वो आपको यहाँ पर देने संस्था के ऑब्जेक्ट्स के बारे में। देन आफ्टर किस स्कीम के लिए आपको ग्रांट जो है आवेदन करनी है, और ये जो आपकी स्कीम है वो रिकरिंग है या नॉन रिकरिंग नेचर है इसका, वो आपको ज़रूर मेंशन कर देना है। जस्टिफिकेशन देना है आपके प्रोजेक्ट या स्कीम का कि क्यों ज़रूरी है। Facilities for undertaking the project schemes are available, क्या सभी सुटेबल फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं आपके पास। टोटल एक्सपेंडिचर क्या है जो आपके द्वारा मांगा गया है, वो आपको ब्रेकअप, डिटेल ब्रेकअप देना है आपको यहाँ पर। Then after in the case of expenditure on establishment, number and name of persons employed and their pay scales for the pay and financial benefits, their designation and duties should be specified. अगर आपके प्रोजेक्ट के अंदर किसी प्रकार का एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है तो एम्प्लॉयड पर्सन का नाम, देयर पे स्केल्स, है ना, उनका जो भी आप वेतन भत्ता आपने आयोजित किया, निर्धारित किया हुआ है वो, और जो अलग फाइनेंशियल बेनिफिट्स आप उनको देने वाले हैं, उनके डेजिग्नेशन और उनकी रूल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ आपको यहाँ पर मेंशन करना है। अलग से आप सीट जो है अटैच कर सकते हैं। किसी प्रकार के इक्विपमेंट्स अगर आपको उसमें खरीदने की आवश्यकता पड़ती है तो उसके रिगार्डिंग आप यहाँ पर जो है अपना जस्टिफिकेशन दे सकते हैं, उसकी बिलिंग्स वगैरह के साथ में या उसकी कोटेशंस के साथ में। किसी प्रकार की अगर बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड अगर आपका कोई एक्सपेंस इसके अंदर आ रहा है प्रोजेक्ट के अंदर, तो वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। किसी बिल्डिंग की परचेज की भी अगर ज़रूरत पड़ रही हो हिंदी भाषा के प्रचार के लिए, उस संबंध में भी आप यहाँ पर जो है अपनी जस्टिफिकेशन डाल सकते हैं। डेट ऑफ कमेंसमेंट क्या रहेगी या कंप्लीशन ऑफ प्रोजेक्ट या स्कीम क्या रहेगा आपका, वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। कितना अमाउंट आपका रिक्वेस्टेड है वो मेंशन करना है। टोटल कितनी जगहों से, कितने सोर्सेज से आप फंड्स को मेंटेन कर रहे हैं, एक्सपेंडिचर्स को मेंटेन कर रहे हैं, वो आपको डिफरेंट डिफरेंट नाइन कॉलम्स और टू मिनट्स जो है दो column, nine column minus two column में आपको उसको मेंशन कर देना है। सोर्सेज क्या क्या हैं, एक्सपेंडिचर क्या क्या हैं, तो उसके हिसाब से आप इसको मेंशन कर दीजिएगा। लिस्ट ऑफ पेपर्स या स्टेटमेंट टू बी अटैच्ड, जो जो आपने डॉक्यूमेंटेशंस अटैच की हैं, डॉक्यूमेंट्स आप पेपर्स लगा रहे हैं साथ में, वो यहाँ पर आपको मेंशन कर देना है।
कोई प्रोस्पेक्टस या नोट हो आपका एम एंड ऑब्जेक्ट का इंस्टीट्यूशन का आपके, तो वो यहाँ पर आप मेंशन कर सकते हैं। आपके जो कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी मेंबर्स हैं उनके यहाँ पर डिटेल आपको मेंशन करनी है। लेटेस्ट अवेलेबल जो आपकी एनुअल रिपोर्ट है वो मेंशन करनी है। Audited account last three year का with copies of certified balance sheet आपको यहाँ अटैच कर देनी है। अवेलेबल है नहीं, यहाँ पर आपको सिर्फ मेंशन करना है अवेलेबल, ठीक है जी। Statement giving details of year, purpose, amount etcetera receiving during the last five years from the central government. अगर आप किसी प्रकार की गवर्नमेंट ग्रांट पा रहे हैं पिछले पाँच साल से तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर ज़रूर मेंशन कर देनी है। Statement giving details of estimate recurring and non recurring expenditure of the project. आपके प्रोजेक्ट के अंदर रिकरिंग और नॉन रिकरिंग एक्सपेंडिचर्स क्या क्या रहेंगे उसकी एक स्टेटमेंट आपको यहाँ पर देनी है। प्लान्स एंड एस्टिमेट यहाँ आपको मेंशन करना है। आपका स्टेट पब्लिक वर्क्स का डिपार्टमेंट कौन सा है वो यहाँ पर मेंशन कर देना है। यहाँ पर अगर आपका कोई कंस्ट्रक्शन प्लान था तो उसके अंदर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट की लोकल बॉडी कॉरपोरेशन का कोई मेंबर, कोई ऑफिसर या ट्रस्ट का कोई ऐसा लोकल बॉडी मेंबर जो एग्जीक्यूटिव इंजीनियर से कम ना हो, उसकी डिटेल यहाँ पर आपको देनी है। आप जिस भी इंजीनियर को अपॉइंट करते हैं उसको सभी नॉर्म्स का पालन करना आवश्यक है। In case of construction of building costing not more than rupees twenty five thousand only a statement that the rates are not more than those approved by the state P W D. तो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट्स के द्वारा जो रेट्स फिक्स होते हैं कंस्ट्रक्शन वर्क के, वो आपको यहाँ पर मेंशन करवाने हैं। Statement indicating the equipments, apparatus, furniture, library book etcetera, तो वहाँ पर आपको डिटेल देनी है कितनी बुक्स हैं आपके पास, नंबर ऑफ बुक्स है ना, डिटेल्स वगैरह जो भी आपकी अवेलेबल रहती हैं, तो वो स्टेटमेंट देनी है सभी इक्विपमेंट्स की जो आपके पास अवेलेबल रहेंगे। पब्लिकेशन वर्क के केस में जो आपकी मैन्युस्क्रिप्ट है वो आपको सर्टिफाइड ऑथर या ऑथराइजेशन, ऑथराइजिंग जो पब्लिकेशन हाउस है उसके साथ ऑथराइज की हुई यहाँ पर आपको मेंशन करनी है। लिस्ट ऑफ एडिशनल पेपर अगर आपका कोई है तो यहाँ पर आपको मेंशन कर देना है। कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर आपकी है तो वो यहाँ पर आपको मेंशन करनी है और इसको आप जो है सील एंड स्टाम्प करवा देना है। ये हम तीसरे चरण को कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम बात करते हैं चौथे चरण की। चौथे चरण में बात हो रही है स्कूल्स की। जो स्कूल के माध्यम से आप नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट के अंदर अगर आप स्कूल चला रहे हैं और वहाँ पर आप हिंदी भाषा का प्रचार कर रहे हैं तो आपके ये, आपके लिए ये फॉर्म जो है बहुत यूज़फुल रहेगा। यहाँ पर आपको अपने स्कूल का नाम डालना है, लेवल डालना है, रिकॉग्नाइज है या नहीं है, उसकी डिटेल देनी है, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शंस क्या है आपका, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या हैं, एक्सपेंडिचर क्या रहेगा आपका, है ना, amounts to be maintained of maintenance grant क्या रहेगी आपकी, इनकम फ्रॉम अदर sources क्या रहेंगे और net deficit certificate by the state education department वो आपको ज़रूर अटैच कर देना है। ये एप्लीकेशन फॉर्म उन संस्थाओं के लिए काम आएगी जो नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट के अंदर हिंदी मीडियम स्कूल का संचालन करके हिंदी भाषा का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। यह एप्लीकेशन फॉर्म उनके काम का है। लास्टली हम बात करते हैं पब्लिकेशंस की। पब्लिकेशन जो आप अपना देते हैं उसमें नेम ऑफ एप्लीकेंट, आपका इंस्टीट्यूशन या नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन आपको यहाँ पर देना है, इंस्टीट्यूशन रजिस्टर्ड है या नहीं है, टाइटल क्या है मैन्युस्क्रिप्ट का आपके, ऑथर का नेम क्या है, हाउ मेनी बुक्स आप पब्लिश करेंगे, मल्टी वॉल्यूम पब्लिकेशन है कि नहीं है, ये सभी डिटेल्स काफ़ी आप आपने देखी होंगी। सीरीज़ में बुक निकलती हैं, जैसे आजकल सीरीज़ में जो है मूवीज़ बनती हैं, चैप्टर वन चैप्टर टू, ऐसे ही सीरीज़ के अंदर बुक्स निकलती है। तो मल्टी वॉल्यूम अगर आपकी पब्लिकेशन है उसकी डिटेल देनी है, थीमेटिक कंटेंट क्या है ऑफ द प्रपोजल पब्लिकेशन का वो देना है आपको। तो ये फर्स्ट एडिशन है, रिप्रिंट है, डेट ऑफ फर्स्ट एडिशन क्या थी, what is the status of the applicant, तो ये सभी डिटेल्स आपको देनी है। तो जो लोग पब्लिकेशंस में वर्क कर रहे हैं, पब्लिकेशन से रिलेटेड वर्क जानते हैं, उनके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा कि अपनी एप्लीकेशन को यहाँ से वो फिल आउट कर सकते हैं। ये सभी की सभी गाइडलाइन हमारे राष्ट्रीय NGO महासंघ से संबद्ध संस्थाओं के लिए, हमारे चैनल पर हमें ज्वाइन कर चुके हमारे यूट्यूब कम्युनिटी मेंबर्स के लिए निःशुल्क रूप से उपलब्ध हैं, जिसके लिए आप हमें डायरेक्टली व्हाट्सअप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, जिसके लिए helpline number triple nine one double nine seven double zero three already आपको प्रोवाइड कर दिया गया है। आप हमें व्हाट्सअप के माध्यम से मैसेज करके ये सभी गाइडलाइंस आप प्राप्त कर सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल कम्युनिटी को ज्वाइन नहीं किया है या राष्ट्रीय NGO महासंघ से आप संबद्ध नहीं हैं, आपकी संस्था संबद्ध नहीं है, तो आप राष्ट्रीय NGO महासंघ को ज्वाइन कर सकते हैं या गाइडलाइंस पाने के लिए आप चैनल पर उपलब्ध ज्वाइन बटन पर क्लिक करके भी चैनल कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी और हमारी सभी संस्थाएँ इस बेहतरीन ग्रांट के लिए आवेदन आवश्यक रूप से ही प्रस्तुत करेंगी, ऐसी मैं शुभकामनाएँ प्रस्तुत करता हूँ। और जिन संस्थाओं को Consultancy Services की आवश्यकताएँ फिर भी रह जाती हैं, हालाँकि हमारी वीडियोस के माध्यम से हमारा प्रयास रहता है कि आपको Consultancy Service की आवश्यकता ना पड़े, फिर भी यदि आपको Consultancy Services की आवश्यकता पड़ती है तो हमारे आपके विश्वसनीय the NGO Guru team के द्वारा ऑथराइज हमारे एफिलिएटेड NGO consultants से आप अपनी सेवाएँ ले सकते हैं, जिनके नंबर्स आप हमें हमारी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके, मैसेज करके प्राप्त कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले किसी और वीडियो में नई किसी जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।